तो दोस्तों, मैं आपका डेयरी फार्मर दोस्त मधुसूदन हाजिर है फिर से नई और सही जानकारी के साथ। आज का जो टॉपिक है कि आ, क्या 20 लीटर वाली गाय बोलने से 20 लीटर दूध देगी? क्योंकि आ, कई बार होता यह है कि गाय की क्वालिटी भी हमें लगती है कि कहीं ना कहीं गाय 20 लीटर दूध दे देगी, परंतु वह गाय 20 लीटर दूध देती है या नहीं देती है, तो आज पूरा हम वीडियो के माध्यम से बनाए बताएँगे। तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को शेयर, लाइक ज़रूर करें और अंत तक वीडियो को ज़रूर देखें ताकि कि आपको मिल सके पूरी नई और सही जानकारी। तो बने रहिएगा वीडियो के अंत तक। जैसा कि 20 लीटर वाली गाय यदि हम क्वालिटी चेक करते हैं तो रीढ़ की हड्डी सीधी होना चाहिए, कहीं ना कहीं अडर फिक्स हो तो अच्छा है। कहीं ना कहीं जो थन यानी कि आंचल का जो गैप है वह प्रॉपर होना चाहिए और कहीं ना कहीं ज़्यादा आंचल के गैप से ज़्यादा मिल्किंग गाय करती हैं। फेस क्वालिटी यदि अच्छी है तो चलेगा, नहीं भी है तो फेस क्वालिटी से गाय के अच्छी पैसे, अच्छे दाम लगते हैं, अच्छे दाम हमें मिल जाते हैं यदि सेलिंग करते हैं। और जो काफ होते हैं वह भी अच्छे कलर की वजह से, गाय की कलर की वजह से अच्छे काफ हमें मिल जाते हैं। तो ब्रीडिंग का फोकस अगर ब्रीडिंग करके आप सेल भी करना चाहते हैं तो गाय की जो क्वालिटी है, गाय की शाइनिंग है, गाय का कलर मायने रखता है। यदि आपको मिल्किंग करना है तो गाय का कलर कोई मायने नहीं रखता है। तो इसी प्रकार से मैं बताना चाहूँगा कि कुछ गाय हमारी हैं जो वाकई में 20 प्लस है, तो क्या 20 लीटर मिल्किंग कर रही हैं या नहीं। तो जैसा कि यह गाय आप देख सकते हैं, अभी यह लगभग आठ महीने की प्रेग्नेंट है और लगभग 20 दिन के आसपास इसके जनने की तैयारी है और कहीं ना कहीं 20 दिन के आसपास यह जन जाएगी। तो इसकी जो परचेसिंग थी हमारी जयपुर से थी और कहीं ना कहीं 70 से अस्सी हज़ार के बीच में बीच में इसकी परचेसिंग थी और इसका जो मिल्किंग रहा है 20 लीटर वाकई में रहा है अच्छे फीडिंग, अच्छी केयर के साथ में, परंतु जो मिल्किंग है लंबे समय तक 20 लीटर नहीं रह पाता है, क्योंकि यदि आप सर्दी में गाय जनती हैं और कहीं ना कहीं वह गाय आपकी मिल्किंग करती हैं तो शुरुआती दिनों में काफ़ी अच्छा मिल्किंग करती हैं, जब सर्दी होती है काफ़ी अच्छा मिल्किंग करती हैं और जैसे ही गर्मी शुरुआत हो जाती है, कहीं ना कहीं पशुओं को, जैसे अभी का जो मौसम गर्मी का चल रहा है तो अचानक से सारे पशुओं का जो मिल्किंग है वह डाउन हो जाता है। तो यदि 10 लीटर मिल्किंग एक समय का कर रही हैं तो वह 8 लीटर के आसपास यानी कि 16 लीटर के आसपास पूरे दिन का आ जाती हैं। तो 4 से 5 लीटर मिल्किंग कम हो जाता है गर्मी के मौसम में यदि एआई समय पर नहीं हुई हो, यानी कि जनने के दो महीने के बाद में एआई नहीं हो और पाँच महीने के बाद में एआई हो, तो लास्ट टाइम तक यानी कि जनने के छः सात महीने छः महीने बाद में वह मिल्किंग पाँच पाँच लीटर ही करेगी आपको, यानी दस लीटर ही मिल्किंग करेगी। तो एआई का ज़रूर ध्यान रखें और कहीं ना कहीं जो बीस लीटर क्वालिटी वाली जो गाय होती हैं वह बीस लीटर मिल्किंग करती हैं, परंतु समय का आपको ध्यान रखना होगा कि कहीं ना कहीं एआई समय से होगी तो वह प्रॉपर 20 लीटर मिल्किंग यानी कि 18 लीटर मिल्किंग अंतिम समय तक कर सकती हैं। इसी प्रकार से आप यह एक गाय और देख सकते हैं, इन दोनों को साथ में परचेस किया था जयपुर से। इसका भी मिल्किंग काफ़ी अच्छा हुआ था और कहीं ना कहीं बीमारी की वजह से जैसा कि यह काफ़ी बीमार हो हो चुकी थी और लगभग मरने की स्थिति इसकी आ चुकी थी और कहीं ना कहीं ट्रीटमेंट, अच्छे ट्रीटमेंट, अच्छी केयर के साथ में यह अभी हष्ट पुष्ट हो गई हैं। तो इसका जो मिल्किंग रहा है लगभग 25 लीटर के आसपास रहा है। तो जो क्वालिटी है इसकी भी काफ़ी अच्छी है, उस गाय से इसकी ज़्यादा क्वालिटी अच्छी है और एच एफ के परसेंटेज भी काफ़ी हाई हैं। तो इसी प्रकार से सर्दी के मौसम में मैं लेके आया था और कहीं ना कहीं इसको पूरा एक साल अभी हो चुका है मार्च में और इसका मिल्किंग भी अच्छा रहा है, परंतु जब यह बीमार हो गई थी तो इसका 200 ग्राम मिल्किंग ही रह गया था एक समय का। तो इसी प्रकार धीरे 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 पाँच लीटर एक समय का मिल्किंग पर यह आ गई थी और अब यह प्रेग्नेंट भी है और कहीं ना कहीं पाँच लीटर एक समय का मिल्किंग कर रही है और पाँच महीने की प्रेग्नेंट है। तो पशु हो सकता हो बीमार हो जाए, उस वजह से आपके पशु जो 20 लीटर की मिल्किंग वाले हैं, 25 लीटर की मिल्किंग वाले हैं, तो वह कुछ मेडिसिन, कुछ ट्रीटमेंट के बाद में मिल्किंग पूरा नहीं कर पाए, क्योंकि कई बार कुछ इंजेक्शन ऐसे होते हैं जिससे कि प्रॉपर जो मिल्किंग होती है गाय की वह उसी कंडीशन में नहीं आ पाती है, यानी कि दूध थोड़ा सा ख़त्म हो जाता है, थोड़ा सा कम हो जाता है। इसी प्रकार से आप यह देख सकते हैं, यह जो बेटी है यह भी काफ़ी एच एफ के परसेंटेज ज़्यादा हैं, प्योर एच एफ कह सकते हैं आप। तो इसका जो मिल्किंग रिकॉर्ड रहा है लगभग 32 लीटर दोनों समय का रहा है। तो इसका भी मिल्किंग काफ़ी अच्छा, जैसे कि अभी गर्मी आ चुकी है तो लगभग 12 लीटर एक समय का हो रहा है। तो इसी प्रकार से थोड़ी बहुत मिल्किंग कम हो जाती है मौसम के अकॉर्डिंग हो सकता हूँ। कभी-कभी जब सर्दी होती है तो सर्दी में भी गर्मी शुरू हो जाती है, तो गर्मी ज़्यादा गिरती है तो दूध कम हो जाता है। तो इसी प्रकार से ऐसा नहीं कि आपकी सारी गायें 20 प्लस की हैं, तो आप देख सकते हैं हमारी जो सारी गायें हैं 20 लीटर प्लस मिल्किंग वाली हैं। काफ़ी अच्छी ब्रीड है, काफ़ी अच्छी केयर के साथ में हम लोग इन्हें संभालते हैं। यह गाय भी आप देख सकते हैं, शॉर्ट में देखा होगा, काफ़ी लंबी गाय है। तो इन गायों का जो है कहीं ना कहीं केयर के साथ साथ में मौसम का भी इफेक्ट काफ़ी पड़ता है। और कई बार मिल्किंग, जैसे कि गर्मी का मौसम है, आज कम गर्मी लगती हो, यानी कि ज़्यादा ठंडक बनी रहेगी, जब बादल हो जाएंगे, धूप नहीं निकलेगी, तो कहीं ना कहीं ये मिल्किंग ज़्यादा करने वाली हैं।
पर ज़्यादा गर्मी की वजह से मिल्किंग कम हो जाती है। तो इसी प्रकार से जब आप डेयरी फार्म करें तो कहीं ना कहीं ये सोच के करें कि सभी गाय एक जैसा मिल्किंग नहीं करेगी। जैसे कि 20 लीटर वाली गाय है पूरे दिन की तो पाँच गायें आपने रखी हैं तो 100 लीटर आपका रेशो नहीं आने वाला है। तो कहीं ना कहीं वह सत्तर अस्सी सत्तर अस्सी ही आने वाला है। हो सकता हो कुछ गाय बीमार हो जाए, हो सकता हो मिल्किंग एक ज़्यादा दें, एक कम दें, हो सकता हो थोड़ी अर्ली काविंग हो जाए, हो सकता हो लेट एआई हो। तो इसी प्रकार से कुछ कारण रहते हैं, यानी कि 10 गाय हो 20 लीटर मिल्किंग करें तो 200 लीटर आपका मिल्किंग का रेशो नहीं आने वाला है। तो इसी प्रकार से कम ज़्यादा मिल्किंग होती रहती है और कहीं ना कहीं बेनिफिट तो हमें मिलता ही है। तो थोड़ा बहुत मिल्किंग, बीमारी, एआई समय से, डिवॉर्मिंग समय से, कहीं सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको समय समय से करना होगी। तो इसी प्रकार से हम वीडियो लाते रहते हैं। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा और सही जानकारी आपको मिल चुकी होगी और कहीं ना कहीं आपको सपोर्ट मिलेगा आपके डेयरी फार्म की शुरुआत के लिए, जिससे कि आपको बेहतर जानकारी मिल सके और अच्छी जानकारी की वजह से आप भी आ, आपको भी अपने डेयरी फार्म पर नुकसान नहीं हो और कहीं ना कहीं बेहतर जानकारी आपको मिल सके। चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को शेयर, लाइक ज़रूर करिएगा, जिससे कि आने वाले वीडियो आपको मिल सके और कहीं ना कहीं बेहतर जानकारी आपको मिल सके, ताकि आपको कुछ परेशानी हो तो आप कमेंट के माध्यम से बता सकें और कहीं ना कहीं आपका जो सजेशन हो आप हमें सजेस्ट भी कर सकते हैं। कमेंट ज़रूर करिए, शेयर लाइक ज़रूर करिए। Thank you for watching, thank you for subscribe. मिलते हैं अगले वीडियो में नई और सही जानकारी के साथ।